Hello friends, आज हम दो कलर की बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन सीखेंगे, जो कि बच्चों के स्वेटर या लेडीज़ टॉप वगैरह के लिए बहुत ही यूनिक है, बहुत ही प्यारी डिज़ाइन है। एट रोज़ का रिपीट पैटर्न है और इसे हम दो कलर में बनाएँगे, चार सिलाइयाँ एक कलर की और चार सिलाइयाँ दूसरे कलर की। तो जो फर्स्ट रो है वो हमारी राइट साइड से है। अब देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फोर एट का मल्टीपल प्लस सिक्स फंदे चाहिए। यहाँ पे मैंने फोर्टी सिक्स फंदे लिए हुए हैं। तो पहली सिलाई तो है, सारे फंदों का आपको सीधा सीधा बुन लेना है। देखिए, सारे फंदों को आपको सीधा सीधा बुन लेना है। हम एकदम डायरेक्ट स्टार्टिंग से ही बना रहे हैं, क्योंकि जो बेस रो है वो हमारी थोड़ी सी अलग होती है। जैसे अभी स्टार्ट कर रहे थे, यहाँ पे हमें कोई डिज़ाइन नहीं बनानी है, लेकिन जब इसके बाद हमारी फर्स्ट रो आएगी तो उसमें हमें डिज़ाइन बनाना होगा। तो चलिए इसे सीधा बुन के कंप्लीट करते हैं। ये देखिए, ये हमने फर्स्ट रो राइट साइड से सीधा सीधा बुन के कंप्लीट कर लिया और अब हम सेकेंड रो पर हैं रॉन्ग साइड से। तो रॉन्ग साइड की जितनी सिलाइयाँ हैं आपको उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है, कोई डिज़ाइन इस पर नहीं डालना है। तो ये हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद मैं आपको रॉन्ग साइड की कोई भी रो नहीं बताऊंगी। अब देखिए, अब हम थर्ड रो पर हैं। तो थर्ड रो पे हम देखिए पहला फंदा जो है उसे आपको सीधा बुनना है, ठीक है। अब यहाँ से हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है। देखिए, दो फंदों को आपको एक करना है। देखिए फिर से देखिए, ये जो दो फंदे हैं इन दोनों को आपको एक करना है। अब इस फंदे को ऐसे उतार के सीधा करेंगे और दो फंदों को बैक साइड से सीधा बुन लेंगे। हो गया। अब चार फंदे सीधे, यही पैटर्न आपको बार बार रिपीट करना है। देखिए, एक दो तीन चार। फिर देखिए दो फंदे हम फ्रंट साइड से सीधा बुनेंगे, तीसरे फंदे को उतार के हम सीधा कर लेंगे और दो फंदों को बैक साइड से हम सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से। अब इसके बाद फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। अब यही इतना पैटर्न आपको बार बार रिपीट करना है। ये जो हमने बनाया है चार फंदे, दो दो का एक किया है, फिर चार सीधे। तो देखिए एक बार और से, दो फंदों को पहले फ्रंट साइड से हम सीधा बुनेंगे, तीसरा फंदा उतार के हम सीधा करेंगे और इसे हम बैक साइड से सीधा बना लेंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से हम ये पैटर्न लास्ट तक बनाते हुए जाएंगे। दो का एक किया, फिर इसे उतारा, देखिए दो फंदों का एक किया, फिर चार सीधे, फिर दो का एक किया, फिर इसे उतार के ऐसे सीधा किया और दो फंदों का एक किया, फिर चार सीधे, एक दो तीन चार। अब देखिए लास्ट में पांच फंदे बचे, फिर दो का एक करेंगे और फिर इसे उतार के ऐसे सीधा करेंगे और दो फंदों को हम फिर से एक करेंगे और एक फंदा हमारा सीधा। ये हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब हम फोर्थ रो पे हैं। फोर्थ रो रॉन्ग साइड से सारे फंदों को आपको उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। तो बुन लेते हैं।
ये देखिए, ये हमने फोर्थ रो रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर लिया। अब हम राइट साइड से फिर दूसरा कलर लगाएंगे। तो अब देखिए राइट साइड से हमारा पैटर्न, पहला फंदा आपको सीधा बुनना है। तो अब देखिए यहाँ पे ये जो दो फंदों का हमने एक किया था, ये देखिए यहाँ पे दो का एक किया था, इधर दो का एक किया था, यहाँ पे इसके बीच में से यहाँ पे इस तरह से, ये देखिए यहाँ पे इस तरह से सिलाई इंसर्ट करेंगे, एक फंदा सीधा निकालेंगे। ये देखिए जहां हमने दो फंदों का एक किया था वहीं पे उसके बीच में फिर ये दो फंदे हम सीधा बुन लेंगे, एक दो, फिर वापस इसी में, इसी में हम सिलाई को इंसर्ट करके एक और फंदा निकालेंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे दो फंदे, फिर ये फंदा खींचने के बाद चार फंदे हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए एक दो तीन और ये चार, चार बुना सीधा। अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा सा मोटा, जहाँ पे हमने दो फंदों का एक किया, देखिए दो का इधर एक किया, दो का एक, उसके बीच में से, उसके बीच में से देखिए वैसे आप काउंट करेंगे तो देखिए यहाँ पे दो धागे आपको इस तरह से दिखेंगे, दो धागे। इसके नीचे से आपको एक फंदा इधर लेना है, फिर दो फंदा हम सीधा बुनेंगे, देखिए एक दो, दो सीधा बुना और फिर इसके अंदर से सिलाई इंसर्ट करके इसी को एक बार और बना लिया। ये देखिए ये हो गया। फिर चार फंदे सीधे, ये धागा हमें लूज रखना है जो हम फंदे खींच रहे हैं, एक दो तीन चार, देखिए चार फंदे बुने। और फिर यहाँ से देखिए एक ये धागा छोड़ेंगे और एक ये, दो छोड़ेंगे और इसके बाद यहाँ से हम एक बार इसे खींचेंगे, फिर दो फंदे ये, एक दो, दो ये, फिर इसके बीच में से इस तरह से हम इसे लेंगे, ये देखिए फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे हमने सीधे बनाए। फिर वापस से जहाँ ये हमने फंदे घटाए उसी के बीच में, जहाँ हमने फंदे घटाए वो आपको दिख जाएगा, उसी के बीच में से आपको इस तरह से, से ये फंदा लेना है। एक ये हमने खींचा, फिर दो फंदे, तो जो हमने दो दो फंदे माइनस किए हैं वो हमारे यहाँ पे इंक्रीज हो जाएंगे, देखिए इस तरह से। फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे, फिर वापस से इसके बीच में से हम सिलाई डाल के इसे निकालेंगे इस तरह से, दो फंदे सीधे, एक दो, और फिर यहाँ से इसके बीच में से इस तरह से, फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, और फिर यहाँ पे लेंगे इस तरह से, एक दो, और ये लास्ट में एक फंदा सीधा। रॉन्ग साइड से सारे फंदों को आपको उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है इस तरह से।
अब हम सेवन्थ रो पे हैं। तो अब देखिए जो हमने यहाँ पे थर्ड रो में बनाया है वही हमें बनाना है, लेकिन थोड़ा सा जैसे यहाँ पे के बजाय हम यहाँ बनाएंगे। ये जो चार फंदे हैं इनको, ये जो चार फंदे बीच के हैं इसमें। अब देखिए यहाँ पे ये, ये एक, दो, तीन, चार और ये पांच, ये पांच फंदे तो हमने सीधे बुने, ठीक है। अब ये जो चार फंदे बीच के हैं इन्हें हमें घटाना है। तो देखिए दो का हमने यहाँ पे एक किया, दो का एक किया और फिर इस फंदे को उतार के ऐसे करेंगे और ये दो फंदों को हम बैक साइड से एक करेंगे, ये देखिए इस तरह से। फिर चार फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार, चार बुने। फिर देखिए ये जो बीच के, जो बीच के खाली चार फंदे इन्हीं को आपको घटाना है। तो दो फंदों का हमने एक किया, फिर अगला उतारेंगे, इसे ऐसे करेंगे और यहाँ पे हम दो का एक कर लेंगे। देखिए फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, फिर दो का हम एक करेंगे और फिर इससे उतार के इसे सीधा करेंगे और दो फंदों का फिर से एक करेंगे, देखिए फिर चार। तो इसी तरह से इस रो को हम कंप्लीट करेंगे। अब देखिए हम सेवन्थ रो के लास्ट में है, तो यहाँ पे हमारे पास पांच फंदे बचे हैं। देखिए दो का एक किया, दो का एक किया, पांच फंदे, इन पांचों को हम सीधा बुन लेंगे। और एट्थ रो आपको सारे फंदों को उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट करना है। फिर उसके बाद फर्स्ट रो से हम स्टार्ट करेंगे, तो फर्स्ट रो मैं आपको फिर से बताऊंगी। देखिए इसे हम बुन के कंप्लीट करते हैं, उल्टा उल्टा बुन लेते हैं। ये देखिए हमारी डिज़ाइन बनना शुरू हो गई। अब हम अब रो फर्स्ट फिर से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए जहाँ स्टार्ट किया था तो रो फर्स्ट हमने सीधा सीधा बुना था, यहाँ पे रो फर्स्ट में थोड़ा सा ट्विस्ट है। देखिए यहाँ पे जो पांच फंदे हैं, ये पांच फंदे तो हम सीधा बुनेंगे क्योंकि पांच फंदे के बाद हमने फंदों को घटाया। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच, पांच फंदे हमने घटाए हैं। अब देखिए यहाँ पे पांच फंदे हमने सीधा बुने, इसका देखिए यहाँ पे दो का एक किया, दो का एक किया, इसके बीच में जहां दो का एक किया यानी कि नीचे से देखिए एक दो दूसरी सिलाई में हम इसे इस तरह से इंसर्ट करेंगे, एक फंदा लेंगे, इसे थोड़ा सा लूज बनाएंगे। पहली सिलाई हमने थोड़ा टाइट बना दिया था, अब हम इसे दो फंदों को सीधा बुनेंगे। ये फर्स्ट रो हमारी है, तो जब आप फर्स्ट रो बेस रो के बाद बुनेंगे तो इस तरह से बनाएंगे। देखिए इसी में हम फिर से एक और फंदा ले लेंगे, देखिए इस तरह। फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो फर्स्ट रो आपका मॉडिफाइड हो जाएगा इस तरह से, बाकी की सेकंड से लेके एट्थ रो आपकी सेम बनेगी। तो अब मैं आपको डिजाइन थोड़ी सी बना के बताती हूँ। ये देखिए ये मैंने डिजाइन को बना लिया। देखिए इस तरह से हमारी डिजाइन दिखती है, बहुत ही प्रिटी सा पैटर्न है, बहुत प्यारा लगता है। देख सकते हैं कितना खूबसूरत है, क्रोशिया की डिजाइन जैसा है। और अगर आप इसे बच्चों के स्वेटर बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। लेडीज टॉप वगैरह में भी आप इसे डाल सकती हैं। इसे आप डायरेक्ट फंदे डालने के बाद नहीं अप्लाई कर सकती हैं, इसके लिए आपको बॉर्डर बनाना पड़ेगा, वरना जैसे ये मुड़ जा रहा है वैसे आपकी डिजाइन भी मुड़ जाएगी। और देखिए रॉन्ग साइड से भी इसका लुक बहुत प्रिटी है। तो अगर आपको कोई ऐसी, ऐसा पैटर्न बनाना है जिससे आप राइट रॉन्ग दोनों साइड से यूज़ करना चाहती हैं तो इस पैटर्न को ज़रूर यूज़ करें। मुझे उम्मीद है आपको ये डिज़ाइन पसंद आएगी और पसंद आएगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल नहीं भूलेगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी। Thanks for watching, bye bye.